नमस्कार दोस्तों, welcome to Success Point Educare. आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 9th Maths1 means Algebra. दोस्तों पहला चैप्टर Sets है। Sets का हम लोगों ने 1.1 एंड 1.2 को बहुत ईजी वे में सॉल्व कर चुके हैं, ऑलरेडी अपने चैनल पे अपलोडेड है। और अभी हम पढ़ने जा रहे हैं 1.3 Practice Set 1.3। दोस्तों Sets पढ़ने के लिए आपको बेसिक्स नॉलेज नंबर सिस्टम का होना चाहिए, जिसमें real number, integers, prime number, rational number, irrational number और बहुत सारे नंबर जो आते हैं। तो उसके लिए मैं एक स्पेशल वीडियो बनाया हूँ आपके लिए, जो नंबर सिस्टम है वो अपने चैनल पे अवेलेबल है, अगर आपने उसको नहीं देखा तो वो भी देख लीजिएगा। चलिए अभी हम लोग स्टार्ट करेंगे 1.3। दोस्तों यहाँ पे क्या है, Practice Set 1.3 में हमें कुछ बेसिक्स है उसको हम लोग देख लेते हैं। जैसे में पहला है वेन डायग्राम। वेन डायग्राम क्या होता है, इसका डेफिनेशन मैंने लिख के रखा हूँ, आपके एग्जाम में डेफिनेशन पूछा, पूछा कभी नहीं जाएगा, बट आपको इसका डेफिनेशन मालूम होना चाहिए। वेन डायग्राम का कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। वेन डायग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा इसके बेस पे। A set is represented by a closed figure in a Venn diagram. Some of the closed figure used to represent Venn diagram are rectangular, circle, triangle. Venn diagram में क्या होता है, क्लोज फिगर होता है जो कि हम लोग रेक्टेंगुलर वे में दिखा सकते हैं, सर्कल में या ट्रायंगल में, एक्सेट्रा। ज्योमेट्रिकल कोई भी ऐसे बॉक्स ले सकते हैं, रेक्टेंगल, सर्कल, जैसे ट्रायंगल मैंने दिया हूँ। यहाँ पे एग्जाम्पल लिखा है, मैंने एग्जाम्पल ए में लिखा है सक्सेस, यहाँ पे एक कॉमन होगा, ए सक्सेस मैंने यहाँ पे लिखा है। वेट, अभी देखिए A equal to S U C C E double S लिखा हुआ है। इसको आपको वेन डायग्राम में रिप्रेजेंट करना है। दोस्तों वेन डायग्राम में रिप्रेजेंट करेंगे तो जितने भी यहाँ पे जो भी नंबर दिया होता है, नंबर या ऐसा इंग्लिश अल्फ़ाबेट कोई भी एलिमेंट्स है, उसको हम लोग एक रेक्टेंगुलर बॉक्स बनाए, यहाँ पे सक्सेस लिख दिया, जो भी यहाँ पे दिया हुआ था उसको हम लोगों ने इसमें लिख दिया। द सेट ए, ये देखिए सेट ए है, यहाँ पे ये लिखा हूँ, set A represented by Venn diagram as follow, मतलब ए हो गया। दूसरा मैंने एक ट्रायंगल करके दिखा था कि आपको प्रॉब्लम ना हो, बी बी इज यहाँ पे curly bracket minus two zero one and five, यहाँ पे बी का elements minus two zero and one and five है, इसको हम लोगों ने वेन डायग्राम में रिप्रेजेंट किया, एक ट्रायंगुलर बनाया, यहाँ पे बी लिख दिया, बी मतलब ये सेट का नाम यहाँ पे बी हो गया। ओके, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है the set B is represented by Venn diagram as follow. Okay, चलिए उसके बाद आता है दोस्तों सबसेट आता है, सबसेट आता है, सबसेट का भी डेफिनेशन लिखा हूँ। In every element of set Y is an element of set X. The set Y is said to be subset of X. Symbolic it's represented, it is represented as Y subset of X. Means it is read as Y is a subset of X. इसका मतलब होता है Y is a subset of X means all element of Y are present in X. चलिए यहाँ पे सबसेट का एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे दिया, बहुत बहुत मस्त एग्जाम्पल है। Y की जो वैल्यू है मैंने ए बी लिया है, Y की वैल्यू ए बी लिया है, उसका एलिमेंट्स और X की एलिमेंट ए डी बी लिया है। दोस्तों इसको हमें सबसेट का एग्जाम्पल के लिए मैंने लिया है, एक बड़ा सा रेक्टेंगुलर बनाया जिसका नाम दिया X और उसके अंदर एक छोटा सा इस तरह से डायग्राम बनाया जिसका नाम दिया Y। तो Y में क्या क्या हमारा था, ए बी, हम लोगों ने ये भी लिख दिया, और X में क्या हमारा ए डी बी है। तो दोस्तों ये एक्स के अंदर ये दोनों तो ए बी वाई की भी है, एक्स के अंदर वाई है ना, तो वाई में हम लोगों ने क्या लिखा था, ए बी लिखा था, तो ए एंड बी ऑलरेडी इसके पास भी है, रिमेनिंग क्या बच गया डी, तो हमने यहाँ पे डी लिख दिया। मतलब यहाँ पे टोटल अब डायग्राम में देखिए क्या आ गया, टोटल सबसे बड़ा है एक्स, तो एक्स के अंदर आ गया ए बी आ गया, डी बी आ गया, बी आ गया, ए डी बी हो गया, और इसके अंदर वाई एक बॉक्स बना हुआ है तो उस वाई के अंदर भी ए बी आ गया। मतलब क्या हो गया, all element of Y are element of X, जो एलिमेंट है किसका वाई की, वो एक्स का भी है, यस है, तो इसको क्या बोल देंगे, y is subset of x। Means इसका मतलब होता है all element of y are present in x। इसका एक और रूल्स है दोस्तों, यहाँ पे मैंने लिखा आपके लिए, ये देख लीजिए, ऑलवेज रिमेंबर करके यहाँ से है, remember this, every set is a subset of itself, every set is a subset of itself means यहाँ पे A subset of A, subset of A होता है। दूसरा देखिए एम्प्टी मीन्स खाली, फाई जिसे हम लोग इंडिकेट करते थे 1.0 में पढ़ते थे, empty is a subset of every set that is phi subset of A. दूसरा एग्जांपल है इफ ए इक्वल बी, अगर ए बी के इक्वल हो रहा है then we can say A subset of B और also we can say B subset of A. बहुत सिंपल है, एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो होते हैं एग्जाम में उसमें से इसमें से कोई एक आ जाता है। If A subset of B then B subset of क्या होगा, ए होगा। एंड जब ए सबसेट ऑफ बी है मतलब all element of A is present in B and all element of B present in A, then A is equal to B. Okay, चलिए अभी इसके बाद हम लोग नेक्स्ट इसका पढ़ेंगे, जो एक और एग्जांपल मैं लेता हूँ सेट के लिए, आपको इजी वे में समझ में आ जाए। जैसे पहला दूसरा एग्जांपल देखिए, यहाँ पे मैं लिखा हूँ A equal one A B C D E and D equal A E दिया हुआ है। अभी यहाँ पे क्या है, ये डी की ए ई है, यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग में मैंने ए लिखा है और ई है जो ई यहाँ पे है, मतलब क्या है, all element of D are present in A, yes है, means all element of D are present in A means D subset of A हम बोल सकते हैं। ओके, और इसी को आप अगर ऐसे बोलते ए सबसेट ऑफ डी तो ए नहीं होता। क्यों नहीं होता, क्योंकि ए सबसेट ऑफ डी नहीं है, क्योंकि ए की ऑल एलिमेंट डी में नहीं है। चलिए universal set. Universal set is the set which contain all the elements of the other sets. Other sets का ऑल एलिमेंट किसी में अगर, आ, इंक्लूड होता है उसको हम बोलते हैं यूनिवर्सल सेट। इसको इंडिकेट करते हैं यू से, कैपिटल यू से। In Venn diagram, okay, generally universal set represented by a rectangle. Venn diagram में जनरली हम लोग रेक्टेंगल से उसको रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे एग्जांपल मैं आपको समझाया, ए की दिया है 1 2 3 4, बी दिया है 3 4 5 6 एंड सी दिया है 6 7 8। इसको समझने के लिए हम लोग समझते हैं। So universal set will have all the elements of set A B C के लिए यूनिवर्सल सेट क्या होगा, देखिए 1 2 3 4 है, देन ये सब कॉमन है, 5 है, 6 है, सेवन है, एट है, मतलब one two eight, one two three four five six seven eight, मतलब ये यूनिवर्सल सेट हो गया। ये यूनिवर्सल सेट में ही हमारा सब इंक्लूड है, जिसमें ए भी आ रहा है, बी भी आ रहा है, सी भी आ रहा है, तीनों सेट हमारा इसमें इंक्लूड हो गया, मीन्स यूनिवर्सल सेट हो गया। यूनिवर्सल सेट मतलब क्या होता है, जैसे आपको बताता हूँ मैं, यूनिवर्सल सेट अपना इंडिया हो गया, इंडिया हो गया यूनिवर्सल सेट। आप जिस भी विलेज में रहते हैं वो विलेज इंडिया में है। फिर भी देखो आप बोलोगे village is a subset of आपके डिस्ट्रिक्ट हो गया, district is a subset of states हो गया, states is a subset of आपके कंट्री हो गया, इस तरह से, क्योंकि कंट्री के अंदर ये सब आता है। Complement of A set, complement के इंडिकेट करते हैं ए डैश से, और ए के ऊपर एक छोटा सा सी देते हैं, उस तरह से भी हम लोग कॉम्प्लीमेंट को दिखाते हैं। एग्जाम्पल लेके समझते हैं, बेटर रहेगा। A equal one two three four five six है एंड बी की जो वैल्यू है वहाँ पे वन थ्री फाइव है। तो उसके बाद में ए डैश हमें फाइंड करना है। ए डैश का मतलब क्या होता है, जो जो एलिमेंट ए में है, जो जो एलिमेंट ए में है वो ए डैश में नहीं रहेगा, तो क्या रहेगा, बाकी यूनिवर्सल सेट में जो नंबर है वो सबको लिख देंगे ए को छोड़ के। One two three four five six था, ए, अभी देखिए ए में क्या है वन थ्री फाइव है, तो यहाँ पे वन एंड थ्री और फाइव इस नंबर को हम लोग छोड़ देंगे, रिमेनिंग जो नंबर बच जाएगा वो ए डैश होगा। तो क्या बचा, टू बचा, फोर बचा एंड सिक्स बचा। इसको एक कॉम्प्लीमेंट बोलते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए ए ई आई ओ यू मैंने लिया है और बी के ई ओ यू लिया है, तो यहाँ से आप बी ओ यू को कैंसिल कर दीजिए, B O U, B O U हो गया तो बी डैश क्या आ जाएगा, रिमेनिंग बच जाएगा, तो ए यहाँ पे और आई यहाँ पे, इसको बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट निकालना। ए ऑफ, यहाँ पे देखिए कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट, जैसे मैं यहाँ पे मैं लिखा हूँ it is represented A dash and A के जो पावर में सी रहता उस तरह से इसको हम लोग क्या करते हैं, इंडिकेट करते हैं। We can take a screenshot, बहुत सिंपल वे में दिया हुआ है, टेक्स्ट बुक में बहुत लेंदी है, आपके लिए लिख के रखा गया है, बहुत सिंपल। अभी देखिए दोस्तों, अब इसके बाद प्रॉपर्टी ऑफ कॉम्प्लीमेंट आता है। कॉम्प्लीमेंट सेट का कुछ प्रॉपर्टी है, उस प्रॉपर्टी को मैं यहाँ पे लिखता हूँ। पहला है ए कॉम्प्लीमेंट और उसका फिर से अगर कॉम्प्लीमेंट करोगे तो वो ए हो जाता है। ए कॉम्प्लीमेंट एंड फिर से कॉम्प्लीमेंट उसको करोगे तो ए हो जाता है। And A subset of universal set, then A complement of universal set. अभी देखो, क्योंकि ए भी ए भी यू में आता है और ए कॉम्प्लीमेंट भी यू में आता है। देखिए ना, यहाँ पे हम लोग को देखे थे, यहाँ पे देखिए ए जो है यूनिवर्सल सेट में आ रहा है, यस आ रहा है, और ए डैश भी यूनिवर्सल सेट में आ रहा है, yes. So we can say A is a subset of U and also A complement is subset of U. Set A and A complement do not have any common element. दोस्तों यहाँ पे A है और A dash है, means A and A के complement do not have, do not have any common element, उसके पास कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं होता। ऑब्जेक्टिव आएगा, मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ पे A था वन थ्री फाइव और ए डैश क्या है टू थ्री फाइव, दोनों में कॉमन कुछ आ रहा है क्या? यहाँ पे देखिए वन टू थ्री फाइव है, यहाँ पे देखिए टू फोर फाइव है, सिक्स है, इसमें, इसमें कोई कॉमन है नहीं है, यानी ए एंड ए डैश है Do not have any common elements. Let's start practice set 1.3। Practice set 1.3 पहले से पढ़ने से पहले ये बेसिक्स की बहुत ज़रूरत है आपको। अगर कोई किसी भी कंसेप्ट में अगर दिक्कत रह गया, कोई भी आपको लगता है ऐसा कि मुझे नहीं समझा या प्रॉब्लम है, तो वीडियो को एक बार और देख सकते हैं। उसके बाद भी कोई प्रॉब्लम है तो we can comment me and I will answer you. Okay, चलिए यहाँ पे ये देखिए, इफ ए की वैल्यू यहाँ दिया है, बी दिया है, सी दिया है एंड डी, ये सब एलिमेंट्स दिया हुआ है, then which of the following statements are true and which are false. दोस्तों ये कुछ हमारा कंडी ए यहाँ पे A B C D elements उसका दिया है और यहाँ पे कंडीशन 6 दिया हुआ है। अब बोला गया है जो कंडीशन है 1 2 3 4 5 6 में कौन सा ट्रू है एंड कौन सा फॉल्स है, हमें वो बताना है। जैसे यहाँ देखिए फर्स्ट में, फर्स्ट में C is subset of B, A is subset of D. इसका मतलब क्या होता है, all element of C are present in D, और इसका मतलब होता है all elements of A are present in D. अगर ऐसा हुआ all elements of C are present in B, अगर ऐसा हुआ देन ए क्या होगा हमारा, ट्रू होगा। अगर all element of C are not present in B then क्या हो जाएगा, ये फॉल्स हो जाएगा। ओके, इसका मतलब क्या होता है, बी में सी सब होना चाहिए। ओके, जैसे मैंने आपको बताया था आपका विलेज जो है, village is a subset of states और states is a subset of country. मतलब कंट्री के अंदर में स्टेट्स आता है, स्टेट्स के अंदर में क्या होता है, विलेज आता है। We can also say village is a subset of country. Okay, इस तरह से चलिए एक एक करके देखते हैं। सी एंड बी को देखते हैं दोस्तों। यहाँ पे सी क्या है, बी और डी है, और बी में क्या है, बी में देखिए सी डी ई एफ है। अभी देखिए ए सी के एलिमेंट्स बी में प्रेजेंट है क्या, बी और डी है क्या, नहीं है, सिर्फ डी है, बी नहीं है, सो ये फॉल्स हो जाएगा। Since all element of C are not present in B, all element of C are not present in B and is a false. Second देखिए ए के ऑल एलिमेंट डी में प्रेजेंट है क्या, ए देखिए A B C D and D कितना है, ए इतना छोटा है, मतलब ए के ऑल एलिमेंट डी में प्रेजेंट है नहीं, हेंस ए फॉल फॉल्स हो गया। Since all element of A are not present in D, A हमारा फॉल्स हो गया। एक थर्ड मैं छोड़ दिया हूँ, फोर्थ बता रहा हूँ। डी के ऑल एलिमेंट प्रेजेंट होना चाहिए ए में, all element of D are present in A देखते हैं। देखिए डी में क्या है हमारा दोस्तों, यहाँ पे ए और ई है, और इसमें है क्या, हाँ है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे ए है और यहाँ लास्ट में हमारा ई है, मतलब ए डी के ऑल एलिमेंट ए में प्रेजेंट है, यानी ए क्या होगा, ट्रू होगा। Since all element of D are present in A, ये ट्रू हुआ। अभी मैंने एक और छोड़ दिया, यहाँ पे सिक्स्थ बताया, सी के ऑल एलिमेंट ए में है क्या, देखते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए सी के ऑल एलिमेंट, सी में क्या हमारा बी और डी है, तो इसमें ए में है क्या, यहाँ पे देखिए बी है और ए डी है, यस है, means all element of C, all element of C are present in A, hence true. We can take a screenshot, it's so simple. आपको अब इस टाइप के कोई भी न्यूमेरिकल हो आप उसको इजी वे में सॉल्व कर लेंगे। नाउ क्वेश्चन नंबर हम लोग नेक्स्ट पढ़ते हैं, जो है क्वेश्चन नंबर इसका सेकेंड। वेन डायग्राम रिप्रेजेंट किया हुआ है, पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ते हैं।
ओके, ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आते हैं और बच्चे बार बार गलत करते हैं, और आज के बाद आप गलत नहीं करेंगे, डेफिनेटली नहीं करेंगे, आप देखते रहिए। Take the set of natural number, natural number from 1 to 20। Natural number क्या होता है? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 अप टू 20, यहाँ पे दिया है 20, इसलिए मैंने 20 बोला, अप टू इन्फिनिटी होता है। एज यूनिवर्सल सेट, इसको यूनिवर्सल सेट लेना है, and so set X and Y using Venn diagram. ये यूनिवर्सल सेट 1 टू 20 नेचुरल नंबर लेना है और एक्स और वाई जो यहाँ पे दिया हुआ है उसको हमें वेन डायग्राम में क्या करना है, शो करना है। वेन डायग्राम में हमें इसको शो करना है। चलिए हम लोग एक एक करके इसको देखते हैं कैसे होगा। मैंने एक वेन डायग्राम बना दिया। दोस्तों वेन डायग्राम हम लोग जानते हैं प्राइम नंबर क्या होता है, नेचुरल नंबर। हमें नेचुरल नंबर पहले लेना है। Natural number start from 1, okay, 1 से स्टार्ट होता है। ओके, नंबर सिस्टम में कोई प्रॉब्लम है तो आप नंबर सिस्टम चैनल पे अवेलेबल है, आप एक बार देखिए, आपका कोई भी डाउट नहीं रहेगा, उसके बाद देखने के बाद क्लियर हो जाएगा सब। चलिए यूनिवर्सल सेट मैंने लिखा है। यूनिवर्सल सेट क्या होना चाहिए, 1 टू 20 नंबर सब होना चाहिए। बट उसमें कंडीशन पहला क्या दिया हुआ है, यहाँ पे कंडीशन दिया है X is set of all x such that x belongs to natural number, natural number होना चाहिए। एंड कंडीशन दिया है 7 less than x less than 50, मतलब ये जो एक्स की जो वैल्यू होना चाहिए इसमें एक्स की वैल्यू वो 7 एंड 15 के बीच में होना चाहिए। तो 7 एंड 15 के बीच में प्राइम नंबर है, यहाँ पे नेचुरल नंबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए natural number seven and, uh, fifty, uh, sorry, uh, seven and fifteen के बीच में, सेवन टू फिफ्टीन के बीच में क्या क्या नंबर हो जाएंगे हम देखते हैं। 8 होगा, 9 होगा, 10 होगा, 11 होगा, 12 होगा, 13 होगा, 14 होगा, आप इधर उधर कहीं भी लिख सकते हैं। ओके, चलिए उसके बाद, ए, रिमेनिंग जो हमारा 1 टू 20 जो नेचुरल नंबर बोला था वो इसमें हो जाएगा। तो नेचुरल 1 2 3 4 5 6 7 8 मैंने बाहर नहीं लिखा क्योंकि 8 यहाँ पे था, 8 9 10 11 12 13 14, फिर उसके बाद 15 16 17 18 19 20। दोस्तों अगर आप you total देखें यूनिवर्सल से तो 1 टू 20 आपका इसमें आ गया है, नंबर 1 टू 20 आ गया है। ओके, और एक की जो वैल्यू है एक्स सेवन टू फिफ्टीन भी आ गया है, मतलब ये हमारा यूनिवर्सल सेट हो गया पहला कंडीशन का। दूसरे में क्या दिया है, दूसरे में भी वही कंडीशन है, एक टोटल में हमारा 1 टू 20 नंबर होना चाहिए। टोटल में क्या होना चाहिए, 1 टू 20, अ, नेचुरल नंबर होना चाहिए, बट कंडीशन यहाँ पे कुछ और दिया है। सेकंड में दिया है y is sub, y is a set of all y such that y belongs to natural number, y is a prime number 1 to 20। दोस्तों यहाँ पे प्राइम नंबर आ गया। प्राइम नंबर क्या होता है, जो सिर्फ और सिर्फ खुद के टेबल में आता है और 1 के टेबल में आता है उसको प्राइम नंबर बोलते हैं। ओके, अभी देखिए तो y यहाँ पे प्राइम नंबर 1 टू 20 लेना है तो मैंने यहाँ पे लिया prime number 2 3 5 7 11 13 17 and 19, ये हमारा प्राइम नंबर होता है। तो हम लोगों ने यहाँ पे प्राइम नंबर लिख दिया है और रिमेनिंग जो नंबर बच गया वो हम लोग इस बॉक्स के बाहर लिख दिया। 1 2 यहाँ पे था, 3 भी यहाँ पे था, 4 हो गया, 5 यहाँ पे था, 6 7 8 9 10 11 यहाँ है, 12 13 14 15 16 17 यहाँ है, 18 यहाँ है, 19 यहाँ, 20। अब प्राइम नंबर को थोड़ा समझ लेते हैं दोस्तों। प्राइम नंबर क्या होता है, 2 इसलिए होता है क्योंकि 2 वन जा टू, एंड वन के टेबल में भी टू आता है। अभी थ्री देखो, थ्री क्यों होता है? क्योंकि थ्री वन जा एंड वन थ्री जा होता है, सिर्फ खुद के टेबल में ही आता है। फाइव क्यों होता है? फाइव भी वन के टेबल में आता है और किसी और के टेबल में नहीं आता और फाइव के टेबल में आता है। यहाँ पे सिक्स क्यों नहीं लिया? सिक्स इसलिए नहीं लिया क्योंकि सिक्स वन के टेबल में आता है, टू के टेबल में आता है, थ्री के टेबल में आता है, सिक्स के टेबल में भी आता है। हमें प्राइम नंबर वो होता है जो खुद के टेबल में है। We can take a screenshot, it's so simple, exam में डेफिनेटली आएगा ये आपके। चलिए क्वेश्चन नंबर आपको हम अभी पढ़ते हैं जो है सेवन। सेवन क्वेश्चन को हम लोग एक बार रीड करते हैं, फिर इसको आगे पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, क्वेश्चन नंबर थर्ड अभी हम लोग पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या दिया है, यू हमारा यूनिवर्सल सेट एक दिया हुआ है जो one two three seven eight nine ten eleven twelve दिया है एंड पी की जो वैल्यू है वन थ्री सेवन टेन दिया है। Then we have to show that, हमें क्या शो करना है, set U P and P dash by Venn diagram. Venn diagram में हमें इस तीनों को शो करना है, यू को भी शो करना है जो ऑलरेडी दिया है, पी को भी शो करना है, पी डैश नहीं दिया, पी डैश में पी कॉम्प्लीमेंट पढ़ना है इसको, पी कॉम्प्लीमेंट तीनों को हमें वेन डायग्राम में रिप्रेजेंट करना है। दूसरा मैंने बोला है वेरीफाई करो पी कॉम्प्लीमेंट और उसके कॉम्प्लीमेंट पी होता है। दोस्तों अभी हम लोगों ने यहाँ पे एक रूल्स देखा था, यहाँ पे देखिए आप, ए कॉम्प्लीमेंट एंड उसके फिर से कॉम्प्लीमेंट होता है तो ए ए होता है। उसी तरह से यहाँ पे हमें, हम लोग की प्रॉपर्टी हम लोग जानते हैं इतना होता है, फिर भी हमें शो करके दिखाना है, तो हम पहला दूसरा करते हैं। चलिए एक मैंने यहाँ पे वेन डायग्राम बनाया जो यूनिवर्सल सेट बड़ा वाला ले लिया, यूनिवर्सल सेट, इसका नाम यू दे दिया। अभी दोस्त यहाँ पे आप देखिए पी डैश क्या होगा, पी डैश क्या होगा, पी डैश का मतलब क्या, पी कॉम्प्लीमेंट, इसको बोलना पी डैश मत बोलना, पी कॉम्प्लीमेंट क्या होगा जो हमारा इस पी में नहीं होगा, तो क्या क्या होगा, वन नहीं आना चाहिए, थ्री नहीं आना चाहिए, सेवन इसके और टेन भी, इसके अलावा जो भी होगा ये सब पी डैश में आ जाएगा। तो चलिए यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, जो जो यहाँ पे टू होगा, एट होगा, two eight nine eleven twelve, eleven and twelve, ये हमारा पी कॉम्प्लीमेंट हो गया। ओके, तो मैंने क्या किया, एक बॉक्स बनाया, इस बॉक्स के अंदर उसका नाम दे दिया पी। तो पी पहले जो हमारा है वन थ्री सेवन, उसको पहले ले लिया पी को, one three seven ten, remaining जो नंबर था उसको हम लोगों ने इसमें लिख दिया two eight nine eleven twelve. जो देखिए पी कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है, जो पी में नहीं हो, पी के अलावा जो नंबर हो, तो अलावा वाला two eight nine and eleven twelve हो गया। और यू को जब बात करोगे तो यू पी कॉम्प्लीमेंट एंड देखो अभी आप ऐसे करोगे ना, P plus P complement equal universal set आता है। आप इसको समझ लीजिए, मतलब जो भी एक पी का सेट है और पी कॉम्प्लीमेंट का सेट है, दोनों को आप जोड़ोगे तो वो यूनिवर्सल सेट हो जाता है। ओके, चलिए ऐसा कुछ फार्मूला नहीं है, मैं आपको समझाने के लिए बोला और ये मैथमेटिकल राइट है। चलिए अभी देखिए हो गया है, यूनिवर्सल सेट में आ गया। अभी दूसरा करना, verify P complement and P is P होना चाहिए, पी कॉम्प्लीमेंट के कॉम्प्लीमेंट पी होना चाहिए। हेयर पी कॉम्प्लीमेंट ही दिया है, वन थ्री सेवन टेन दिया हुआ है। आ, नहीं नहीं नहीं, आ, पहले पी, पी तो यहाँ पे दिया हुआ है, कितना है वन थ्री सेवन टेन दिया हुआ है, और पी कॉम्प्लीमेंट हम लोगों ने निकाला यहाँ पे तो two eight nine इलेवन ट्वेल्व आ गया। अभी देखिए पी कॉम्प्लीमेंट ए है, ओके, पी कॉम्प्लीमेंट ए है और हमारे पास यूनिवर्सल सेट ए है। ये फिर से कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो इसका मतलब क्या है, इसमें ए पी कॉम्प्लीमेंट वाला नहीं आना चाहिए। हम लोगों ने यही देखा था ना, पी और पी कॉम्प्लीमेंट में डिफरेंस यही है कि पी कॉम्प्लीमेंट का ऑल एलिमेंट, पी की ऑल एलिमेंट पी कॉम्प्लीमेंट में नहीं होना चाहिए था। इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पे देखा पी कॉम्प्लीमेंट है, इसका फिर से अगर कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे देखिए पी कॉम्प्लीमेंट और फिर से कॉम्प्लीमेंट करेंगे, मतलब ये पी कॉम्प्लीमेंट वाला इसमें नहीं होना चाहिए। तो रिमेनिंग क्या बच जाएगा, two eight nine eleven twelve जो है, ये जो मैंने डैश उसके ऊपर नहीं किया है, इसके अलावा बाकी नंबर हो जाएंगे जो होगा one three seven and ten. आ गया ना। देखिए पी कॉम्प्लीमेंट एंड उसके फिर से कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो पी आना है क्या, यहाँ देखिए one three seven nine ten आ गया, आ गया। You can take a screenshot. अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए यहाँ पे कैसा क्वेश्चन नंबर फोर में ए की वैल्यू दिया है, ए क्या है one three two seven, then writes any three subsets of A, any three subset लिखना है, थ्री सबसेट ऑफ ए, ए की सबसेट मैंने यहाँ से एक थ्री उठा लिया, फिर यहाँ से टू वन लिख दिया, फिर डी में वन टू सेवन लिख दिया, वन टू सेवन। सबसेट आप यहाँ पे अपने मन से और कुछ भी लिख सकते थे, यहाँ पे टू लिख सकते थे, यहाँ पे टू वन लिख सकते थे, यहाँ पे सेवन थ्री वन लिख सकते थे, थ्री वन, आ, टू लिख सकते थे, सेवन टू थ्री वन लिख सकते, कुछ भी सबसेट लिख सकते थे इस तरह से। सबसेट का यहाँ पे मैंने इसीलिए फिर से यहाँ लिखा हूँ, every set is a subset of itself. इस तरह से तीन दिया है, आप कितना भी लिख सकते हैं। Let's go on question number fifth. दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्थ तो आपको आ चुका है, मैं ऑलरेडी इसके बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट आपको जैसे मैं बोला विलेज का सबसेट होता है हमारा, village is a subset of, uh, states, states is a subset of country, ये सब मैं बोल चुका हूँ। सेम है यहाँ पे देखिए कितना है, write the subset relation between the sets, subset relation between the sets का सबसेट रिलेशन बताना है। जैसे P the sets of all residents of Pune, M is the sets of all residents in Madhya Pradesh, I is the set of all residents in Indore, B किसके लिए है, इंडिया के लिए, एच जो है महाराष्ट्र के लिए। अभी पुणे, पुणे कहाँ कहाँ आता है दोस्त, पुणे एक तो इंडिया में आता है और एक महाराष्ट्र में आता है, बस हो गया। मध्य प्रदेश कहाँ पे आता है, महारा-, ए, इंडिया में आता है, सॉरी सॉरी मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश हाँ इंडिया में आता है, राइट है। इंदौर कहाँ आता है, इंदौर तो एक मध्य प्रदेश में आता है और उसके बाद में क्या आता है, इंदौर हमारा इंडिया में भी आता है। उसके बाद महाराष्ट्र कहाँ आता है, महाराष्ट्र सिर्फ इंडिया में आता है। Remember one thing, Maharashtra Pune में नहीं आता है, पुणे महाराष्ट्र में आता है। ओके, चलिए इसको हम लोग स-, सबसेट का रिलेशन एक एक करके हम यहाँ पे देखते हैं। देखिए और दूसरा क्वेश्चन ये भी हमें बताना है, which set can be the universal set for all, all के लिए यूनिवर्सल सेट कौन सा है वो भी हमें देखना है। यहाँ पे देखिए the resident of of Pune are residents of India, right. यहाँ पे देखिए पहले पुणे के लिए दिया तो हम लोग पुणे को यूज किया, पुणे का मध्य प्रदेश नहीं, इंदौर है नहीं, इंडिया है। तो रेसिडेंट्स ऑफ ऑल जो होगा पुणे का वो ऑलरेडी कहाँ का होगा, इंडिया का भी होगा, तो वही मैंने लिखा the residents of Pune are residents of India, यानी P is a subset of B, जो पी के सबसेट है और बी के, बी मीन्स इंडिया। इसका मतलब क्या हम लोग पढ़े थे, all elements of P are present in B, जो all element of P are present in, मतलब all residents of Pune are present in residents of India, right है, राइट है। चलिए आगे देखते हैं, इंडिया के बाद महाराष्ट्र है, वो भी लिखना पड़ेगा। The residents of Pune are residents of Maharashtra, residents of Pune जो होगा रेसिडेंट्स ऑफ महाराष्ट्र होगा, यानी P subset of H Maharashtra के लिए, क्योंकि all residents of Pune are present in Maharashtra. चलिए आगे क्या है, एम, एम किसके लिए, मध्य प्रदेश है, तो उसके लिए कहा the residents of Madhya Pradesh are residents of India, okay. तो M subset of B, M subset of B, okay. चलिए नेक्स्ट क्या है, आई है इंदौर, इंदौर के लिए the residents of Indore are residents of India, residents of जो इंदौर है, इंदौर का रेसिडेंट्स कहाँ होगा, इंडिया में भी हमारा होगा, राइट है। तो I is the subset of B. और इंदौर के लिए और कुछ है क्या, हाँ मध्य प्रदेश है, पुणे है, पुणे से इंदौर का कोई रिलेशन नहीं है, महाराष्ट्र से कोई रिलेशन नहीं, मध्य प्रदेश से रिलेशन है, तो वही लिखेंगे the residents of Indore are residents of Madhya Pradesh, यानी I subset of M. M means यहाँ पे क्या इंडिकेट किया हुआ है, एम को यहाँ पे दिया है मध्य प्रदेश। उसके बाद क्या आता है, इंडिया आता है। इंडिया तो ऑलरेडी सबसेट है तो वो किसी के अंदर नहीं आता, इसलिए उसका नहीं लिखेंगे। तो हम लास्ट में चलते हैं एच, एच किसके लिए, महाराष्ट्र के लिए। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, the residents of Maharashtra are residents of India, यानी H subset of B. H किसके लिए इंडिकेट किया है, महाराष्ट्र के लिए, और बी किसके लिए, इंडिया के लिए। अभी इसमें देखो आप लोग, ये तो हम लोगों ने कंडीशन लिख दिया, और यहाँ पे हमारे एक और क्वेश्चन है, which set can be the universal set for the above set. Above sets के लिए यूनिवर्सल सेट कौन सा कौन सा होगा। देखो पुणे कहाँ आता है, इंडिया में आता है, मध्य प्रदेश इंडिया में आता है, इंदौर कहाँ पे इंडिया में आता है, महाराष्ट्र कहाँ है, इंडिया में। यानी the residents of Pune, Madhya Pradesh, Indore and Maharashtra are all residents of India. So B can be the universal set for the above set. B, B means यहाँ पे हमारा इंडिया है, इंडिया क्या हो जाएगा हमारा, इंडिया जो है यूनिवर्सल सेट हो जाएगा ऑल के लिए। ओके, चलिए we can take a screenshot, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बहुत सिंपल है, आप इसको ओवरऑल भी सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन नंबर है हमारा sixth, which set of number could be the universal set for the given below. एक गिवन बिलो जो हमारा दिया है, ए दिया है फाइव का मल्टीपल, बी दिया है सेवन का मल्टीपल, सी दिया है ट्वेल्व का मल्टीपल, ये तीनों के लिए कौन सा जो हमारा होगा वो सेट यूनिवर्सल सेट होगा। यहाँ पे दिया है यूनिवर्सल सेट कौन सा होगा, तो उसको हम लोग देखते हैं। उसके बाद में फिर एक और क्वेश्चन दिया है, इसको भी हम लोग देखते हैं, एक एक करके इसको समझते हैं। पहले हम लोग फर्स्ट समझते हैं।
देखिए पहला कैसा है ना, पहला अगर आप सॉल्व करेंगे तो एक बार मैं सॉल्व करने से पहले एक और चीज़ आपको बता दूं दोस्तों, फाइव का मल्टीपल क्या होता है, फाइव का मल्टीपल क्या होता है फाइव, उसके बाद में फाइव वन जो फाइव, फाइव टू जो टेन, फाइव फिफ्टीन, उसके बाद में कितना होता है ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, थर्टी, इस तरह से होता है। तो इस तरह से इसका निगेटिव भी तो होता होगा, माइनस टेन भी मल्टीपल है, माइनस फिफ्टीन भी है, माइनस ट्वेंटी भी है, माइनस ट्वेंटी फाइव भी है, यानी पॉजिटिव भी है एंड निगेटिव भी है, पॉजिटिव नंबर भी है एंड निगेटिव नंबर भी हमारा उसका मल्टीपल है। सेम है सेवन का भी मल्टीपल पॉजिटिव होता होगा एंड निगेटिव होता होगा, सेम एज ट्वेल्व का भी होता होगा, पॉजिटिव एंड निगेटिव दोनों होता होगा। तो उसी तरह से मैंने लिखा है for non negative means positive multiple any of natural number हो सकता है, होल नंबर हो सकता है, इंटीजर हो सकता है। एंड निगेटिव मल्टीपल के लिए, निगेटिव मल्टीपल के लिए I will be the universal set. I means यहाँ पे इंटीजर, देखो यहाँ पे मैं आई को समझा दूँ, मीन्स इंटीजर। इंटीजर क्या होता है, zero one two three minus one minus two, ये सब चीज़ें क्या होता है इंटीजर्स में आते हैं, पॉजिटिव निगेटिव। जो मल्टीपल्स पॉजिटिव होंगे तो इधर से इधर होंगे, जो निगेटिव होंगे इधर से होंगे। अभी बोलोगे आप नेचुरल नंबर भी, तो नेचुरल नंबर नहीं होगा because natural number start from one and whole number नहीं होगा because whole number start from zero. That's why यहाँ पे यूनिवर्सल सेट निगेटिव के लिए क्या हो जाएगा, I will be the universal set. Okay, for non negative multiple any of, कोई भी हो सकता है, नेचुरल हो सकता है, होल हो सकता है, इंटीजर हो सकता है। एंड निगेटिव के लिए क्या हो जाएगा, I means integer will be the universal set. Okay, यहाँ पे देखिए दूसरा दिया P set of integer which are multiple of four. दोस्तों फोर इसी तरह है, पॉजिटिव भी मल्टीपल होगा, निगेटिव भी होगा। और लास्ट में हमारा T set of the all even square number, all even square number दिया है। All even square number, even square number भी अगर आप करोगे ना, माइनस टू का स्क्वायर करोगे तो फोर होगा। ओके, यहाँ पे देखिए इवन नंबर के अंदर अगर माइनस होता है, माइनस ए का स्क्वायर करोगे तो प्लस ए स्क्वायर हो जाता है। मीन्स इवन नंबर में भी जो भी निगेटिव हमारा होता है वो क्या हो जाता है, पॉजिटिव हो जाता है। तो यहाँ पे उसका भी यहाँ फोर के मल्टीपल और इवन स्क्वायर नंबर दोनों में हो जाएगा, सेम आंसर पहले जैसा ही होगा। For negative multiple any of natural number, whole number, integer and negative multiple I will be the universal set. Okay, इस तरह से हमारा क्या होगा, दोनों का आंसर सेम होगा। ओके, चलिए, क्योंकि एक बार और मैं समझा दूं, natural number start from one, whole number start from zero, integer positive number negative including zero होता है। चलिए लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, let all the students of a class from a universal set. Okay, all students है, यूनिवर्सल सेट है, let set A be the student who secure fifty percent और more marks in maths. Okay, write the complement of set A. हमारा ए जो कॉम्प्लीमेंट ए है, ये इधर क्या है, student who secure fifty percent and more marks किया जा रहा है। ओके, मोर मार्क्स किया जा रहा है जिसका कॉम्प्लीमेंट ए है, तो हमें लेस निकालना है, उसका कॉम्प्लीमेंट निकालना है। तो कॉम्प्लीमेंट में क्या होता है दोस्तों, अगर ए है तो ए का कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है, ए का कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है, ए का कॉम्प्लीमेंट का ए है और ए कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है all elements of A are not present in A complement. Okay, जैसे मैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे here U equal all the students of a class. Okay, U हमने यूनिवर्सल सेट, ए इक्वल क्या है, student who secure fifty percent, fifty percent और मोर मार्क्स इन मैथ्स। तो ए कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, मोर था ना, तो उसका उल्टा हो जाएगा, लेस हो जाएगा। Student who secure less than, कितना, less than fifty percent in maths, यहाँ पे मोर देन था तो उसका लेस हो जाएगा। ओके, ए कॉम्प्लीमेंट में बहुत सिंपल था दोस्तों। यहाँ पे अपना 1.3 कंप्लीटेड होता है, बहुत जल्द हम लोग 1.4 के लाएंगे वीडियोज। और आपने को वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं, और मैक्सिमम से मैक्सिमम अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. Next video के लिए वेट कीजिए, बहुत जल्द आ जाएगा।